सुप्रभात बच्चों, आज मैं आपको धूमकेतु नामक पाठ पढ़ाने जा रही हूँ, जिसके रचयिता गुणाकर मुले हैं। तो आशा करती हूँ आप लोगों ने नई जो पाठ्य पुस्तिका है वह खरीद लिया है। किताब का नाम है साहित्य संचयन। देखो इस प्रकार सरकारी किताब है, तो इसको आप बहुत ही शीघ्र अगर नहीं है तो खरीद लीजिए। तो धूमकेतु जो पाठ है वहाँ पर हम पढ़ेंगे कि धूमकेतु किसे कहते हैं, इसका आविष्कार किन्होंने किया, तो इसी के बारे में हम विस्तृत रूप से हम पढ़ेंगे। तो धूम धूमकेतु जो शब्द है यह जो है, धूम का अर्थ क्या है? धुआं, और केतु का अर्थ है पताका। तो धुएं के समान दिखने वाला जो पताका है जो आकाश में नजर आता है उसी को क्या कहा गया है? धूमकेतु कहा गया है। तो ये जो धूमकेतु है, हेलिस कॉमेट मतलब नाम दिया गया है, जो हम हमारी पृथ्वी से नजर आता है, वो हर छिहत्तर साल में एक बार नजर आता है। तो उसी के बारे में हम विस्तृत रूप से पढ़ेंगे, इसलिए आप लोग पृष्ठ संख्या इक्यानवे खोलिएगा, पेज नंबर 51, जहां पर हम धूमकेतु के बारे में विस्तार पूर्वक इसकी जानकारी हासिल करेंगे। तो देखो यहाँ पर धूमकेतु जो नाम है वह कहाँ से आया, कैसे आया, पहले हम उसके बारे में पढ़ते हैं। तो धूम का अर्थ क्या है? धुआं। अंडरलाइन कर लेना। धूमकेतु का अर्थ, धूम का अर्थ है धुआं और केतु का अर्थ है पताका। इसलिए आकाश का जो दृश्य धुएं की पताका जैसा दिखाई देता है उसे धूमकेतु नाम दिया गया है। तो आकाश में हम जब धुएं का पताका हम देखेंगे तो उसी को हम क्या कहते हैं? धूमकेतु। अब देखो धूमकेतु को पुच्छल तारा भी कहते हैं। तो पुच्छल तारा को अंडरलाइन कर लो, क्योंकि धूमकेतु का और, और एक नाम क्या है? पुच्छल तारा। तो धूमकेतु को हम पुच्छल तारा भी कहते हैं। पाश्चात्य ज्योतिष में धूमकेतु को कॉमेट कहते हैं। तो हम जैसे हिंदी में हम क्या कहते हैं? धूमकेतु। पाश्चात्य में मतलब वेस्टर्न कंट्रीज से क्या कहते हैं? कॉमेट नाम आ, उन्होंने दिया है। धूमकेतु, कॉमेट, पुच्छल तारा सब एक ही है। यह शब्द यूनानी भाषा के कोमेते शब्द से बना है। तो ये जो नाम कॉमेट कहाँ से आया है? यह नाम कोमेते नामक जो आ, शब्द है यह यूनानी शब्द है और इसी से यह नाम आया है, जिसका अर्थ होता है लंबे बालों वाला। तो कोमेते का अर्थ क्या है? एमसीक्यू क्वेश्चन के लिए इंपॉर्टेंट है। यहाँ से हर एक लाइन जो है बहुत इंपॉर्टेंट है। कोई भी क्वेश्चन आ सकता है कि कोमेते का अर्थ क्या है, यानी लंबे बालों वाला। धूम का अर्थ क्या है, केतु का अर्थ क्या है, पाश्चात्य में क्या है, धूमकेतु को क्या कहते हैं, ठीक है। पाश्चात्य ज्योतिष में धूमकेतु को क्या कहते हैं? कॉमेट कहते हैं। कॉमेट शब्द कहाँ से आया है? कोमेते से। तो ये हर एक लाइन जो है इंपॉर्टेंट है, आप इसको अच्छे से पढ़ लेना, अंडरलाइन कर लेना।
नेक्स्ट पैराग्राफ देखो। धूमकेतु शब्द बहुत पुराना है। तो ये जो नाम है धूमकेतु, यह नाम जो है वह काफी पुराना है। अथर्ववेद, तो यहाँ पे जो वेदों के नाम है तो उसमें आप लोगों ने हिस्ट्री में पढ़ा होगा, अथर्ववेद में धूमकेतु का उल्का शब्द आते हैं। तो यहाँ तक अथर्ववेद में हम क्या है, धूमकेतु के बारे में जानकारी हासिल करते हैं। वहां पे उल्का के बारे में बताया गया है। उल्का नाम सुने होंगे, जो टूटता तारा कहते हैं, वैसा ही उल्का शब्द आते हैं। महाभारत में भी धूमकेतु का उल्लेख है। यहाँ तक महाभारत जो है, महाभारत में भी क्या है, धूमकेतु का उल्लेख है। उसमें क्या लिखा गया है, एक स्थान में कहा गया है, महाभारत में कहा गया है, महाभयंकर धूमकेतु जब पुष्य नक्षत्र नक्षत्र के पार पहुंचेगा तो भयंकर युद्ध होगा। तो वहां पर धूमकेतु नाम की जानकारी है, मतलब दिया गया है कि जब यह धूमकेतु कहाँ पहुंचेगा, जब धूमकेतु भयंकर खतरे का सूचक भी बताया गया है। तो धूमकेतु जब महाभयंकर धूमकेतु जब पुष्य नक्षत्र, तो उसको अंडरलाइन करोगे, पुष्य नक्षत्र के पास पहुंचेगा तब महाभयंकर युद्ध होने की संभावना होगी। इस प्रकार पुराने जमाने में धूमकेतु को भयंकर खतरे का सूचक समझा जाता है। यहाँ तक धूमकेतु को क्या है, भयंकर खतरे का सूचक भी समझा गया है। छठी सदी में यानी सिक्स सेंचुरी में हमारे देश में वराह मिहिर एक बड़े ज्योतिषी हुए। तो वराह मिहिर को अंडरलाइन करोगे, वराह मिहिर कौन थे? वराह मिहिर एक बहुत बड़े ज्योतिषी थे। तो उन्होंने भी सिक्स्थ सेंचुरी में, छठवीं शताब्दी में उन्होंने धूमकेतु को क्या है आ, के बारे में उन्होंने लिखा है। उन्होंने अपने वृहत संहिता, वृहत संहिता में अंडरलाइन करोगे तो वृहत संहिता के रचयिता कौन है? वृहत संहिता के रचयिता बारह मिहिर हैं। अंडरलाइन करोगे बारह मिहिर। तो उन्होंने वृहत संहिता नामक रचना लिखी थी। तो उस ग्रंथ में केतु चार अध्याय में, कहाँ पर? केतु चार अध्याय में धूमकेतु के बारे में विस्तार से जानकारी दी है। तो वराह मिहिर कौन थे? बहुत ही बड़े ज्योतिषी थे। उन्होंने केतु चार अध्याय, मतलब किसके, वृहत संहिता जो किताब है उसके केतु चार अध्याय में धूमकेतु के बारे में विस्तार पूर्वक उन्होंने भी जानकारी दी है। देखो ये सिक्स सेंचुरी की बात हो रही है, तो उस समय के जो ज्योतिष हुआ करते थे बहुत नामी हुआ करते थे, बड़े बड़े ज्योतिष हुआ करते थे, मतलब उन लोग वैज्ञानिक ही आप पकड़ सकते हैं। देखो उन लोग कितने एडवांस थे।
वराहा ने यानी वराह यानी वराह मिहिर, वराहा ने धूमकेतुओं के शुभाशुभ फलों का भी ज्यादा जिक्र किया है। उन्होंने स्पष्ट लिख दिया कि उन्होंने क्या लिखा था कि किसी धूमकेतु के दर्शन होने या अस्त होने का काल गणित की विधि से नहीं जाना सकता। तो उस जमाने में यह नहीं मालूम था कि कितने सालों में धूमकेतु आता है। धूमकेतु है मगर कितने सालों में वह फिर नजर आता है, इसके बारे में उतनी हासिल नहीं थी। धूमकेतु से दूसरे देशों के लोग भी बहुत डरते थे, सिर्फ अपने देश के ही लोग नहीं, जो दूसरे देश के लोग थे, विदेशी लोग थे, वे लोग भी क्या है धूमकेतु से बहुत डरते थे, मतलब उसे खतरे का सूचक समझा जाता था। इसलिए पुराने ग्रंथों में इन धूमकेतुओं के बारे में काफ़ी जानकारी मिलती है। तो अगर हम ग्रंथ पढ़े, पुरानी किताबें देखें, तो वहाँ पर भी क्या है धूमकेतु के बारे में हमें काफ़ी जानकारी मिलती है। 1528 ईस्वी में, तो साल है 1528, उस समय यूरोप के जो आकाश है में एक धूमकेतु प्रकट हुआ था। तो यहाँ पर देखो 1528 मतलब साल के बारे में बता, पहले भी प्रकट हुआ था पर साल के बारे में जानकारी नहीं है, पर 1528 जो है उस जमान, उस समय क्या है एक धूमकेतु प्रकट हुआ था और उसके बारे में आमरोई पेरी ने अपनी किताब में उन्होंने मेंशन किया था, लिखा था कि आमरोई पेरू ने, पेरी ने अपनी आकाश के राक्षस पुस्तक में, तो उनकी, उन्होंने एक पुस्तक जो है पब्लिश किया था जिसका नाम था, पुस्तक का नाम था आकाश के राक्षस। रचयिता कौन है? आमरोई पेरी। तो ये वाला बहुत ही इंपॉर्टेंट है, उसको आप लिख, अंडरलाइन कर लीजिए। आकाश के राक्षस के रचयिता कौन है? लिखोगे आमरोई पेरी। तो आकाश के राक्षस जो किताब है उसमें धूमकेतु के बारे में उन्होंने जानकारी दी है। वे लिखते हैं, यह धूमकेतु इतना भयंकर था कि डर के मारे कई लोग मर गए और बहुत से बीमार पड़ गए। मतलब धूमकेतु के बारे में क्या लिखा गया है कि वह बहुत ही भयंकर था, इतना ही भयंकर कि लोग डर के मारे, मतलब क्या है, धूमकेतु को देखकर लोग इतने ही डर जाते थे कि डर के मारे वे मर ही गए। काफ़ी लोग मर गए, काफ़ी लोग बीमार पड़ गए, मतलब डर के मारे उनकी हालत बहुत खराब हो गई थी। लेकिन अब धूमकेतुओं से को ना कोई डरता है, पर आजकल के लोगों को क्या है, धूमकेतु के बारे में पूरी जानकारी है, इसीलिए धूमकेतुओं से कोई नहीं डरता और ना ही कोई बीमार पड़ता। अब तो कोई बीमार नहीं पड़ता क्योंकि अब धूमकेतु के बारे में जानकारी हासिल हो गई है। लोगों को यह पता चल गया कि धूमकेतु जो है वह खतरा, खतरे का सूचक नहीं है। इससे क्या है, मनुष्य को, इंसान को या पृथ्वी को कोई हानि पहुँचने वाली नहीं है। अब इन धूमकेतुओं के बारे में हम बहुत सी बातें जानते हैं। तो धूमकेतु के बारे में अभी हम काफ़ी जानकारी हासिल कर चुके हैं, लोगों को काफ़ी कुछ जानकारी मिल चुकी है। यूरोप के महान ज्योतिषी तीखे ब्राहे, अंडरलाइन कर लेना, तीखे ब्राहे, तो वे यूरोप के ही बहुत महान ज्योतिषी थे। उन्होंने पहली बार 1577, अंडरलाइन करना, 1577 ईस्वी में सिद्ध किया कि धूमकेतु पृथ्वी से बहुत दूर होते हैं। तो तीखे ब्राहे ने क्या सिद्ध किया? वे भी बहुत बड़े महान ज्योतिषी थे और उन्होंने यह सिद्ध किया कि धूमकेतु जो है वह पृथ्वी से बहुत दूर होते हैं, चंद्रमा से भी बहुत अधिक दूर। तो ये धूमकेतु जो है पृथ्वी से काफी दूर है, चंद्रमा से भी दूर है। आशा करती हूँ आपको यहाँ तक समझ में आया होगा। आ, बाकी जो है वो मैं आपको पार्ट टू में समझाऊंगी। धन्यवाद।